हे गाइस, देखो लगभग Tata group का एक बहुत ही अच्छा स्टॉक जो अभी तक चला नहीं है, लेकिन अब वो दौड़ने वाला है। और जो आप देख सकते हो आज के डेट में लगभग सेवन परसेंट तक का जंप देखने को मिला है। पिछले छः महीने में कोई भी तेजी नहीं है और उल्टा आपको गिरावट देखने को मिला। ऊपर से अगर आप देखोगे एक साल में तो ये लगभग एक साल में स्टॉक ने पंद्रह सोलह सौ रुपये का हाईएस्ट टच किया था और अभी देखोगे तो लगभग ट्वेंटी से थर्टी परसेंट तक का गिरावट देखने को मिला यहाँ पर आपको। कौन सी कंपनी है आपको पता होना चाहिए, टाटा स्टील। इसका मैं आपको बता दूं चार्ट पैटर्न टेक्निकली बहुत मजबूत है और फंडामेंटली तो पूछो ही मत। लगभग देखो भारत में दो या तीन ही कंपनी लगभग स्टील सेक्टर में फेमस है, एक जेएसडब्ल्यू और दूसरा टाटा, तीसरा सेल। देखो मैं आपको बता दूं जेएसडब्ल्यू बहुत बड़ी कंपनी है केवल स्टील सेक्टर में, और अगर देखोगे तो लगभग जेएसडब्ल्यू टाटा स्टील भी अच्छी कंपनी है, लेकिन जेएसडब्ल्यू से थोड़ी छोटी कंपनी है। जेएसडब्ल्यू केवल स्टील सेक्टर में है और Tata group का आपको पता ही है लगभग सारे सेक्टर में है। टाटा स्टील ने लगभग 12,100 करोड़ का एक लगभग बिड जो है वो भी वहाँ पर विन किया है। गवर्नमेंट की तरफ से खबर भी आई है, यहाँ देख सकते हो government capex push bodes well for steel sector, जो कि लगभग Tata Tata steel SAIL rally up to seven percent तक के सारे स्टॉक्स में आपको जंप देखने को मिली है। यहाँ पर Tata group को यहाँ पर देख सकते हो लगभग ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ तक का यहाँ पर जो है पीएसयू स्टील को भी लगभग यहाँ पर इन कंपनी ने एक जो है स्टील कंपनी को यहाँ पर काफ़ी बड़ा आप बोल सकते हो लगभग बिड विन किया है इन्होंने। इस कंपनी को शॉर्ट में बोलते हैं एन आई एन एल, सही है, जो कि लगभग twelve thousand one hundred crore twelve total amount आपको बताया जा रहा है। टाटा स्टील ने इसको अक्वायर किया, तो ये भी एक बहुत बड़ी और बहुत अच्छी खबर है। मैं आपको बता दूं स्टील सेक्टर में लगभग अब कंपनी हो सकती है कि नंबर वन में आपको देखने को मिल जाए। देखो आजकल के डेट में जितना भी गवर्नमेंट ने फोकस किया है इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट ने फोकस किया है, रेलवे में मैं आपको बता दूँ काफ़ी ज़्यादा फोकस किया है, तो ये सभी में स्टील का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, समझ रहे हो। तो इस वजह से स्टील वाले जितने भी स्टॉक हैं इनमें भी काफ़ी अच्छा आपको रैली देखने को मिल जाएगा। जिस कंपनी को अक्वायर किया इन्होंने एन आई एन एल को, तो इनकी जो कैपेसिटी थी 1.1 मिलियन टन का था, समझ रहे हो। अब इनका यहाँ देख सकते हो can be increased up to 3.5 million ton यहाँ पर देख सकते हो, समझ रहे हो। तो इनकी कैपेसिटी इंक्रीज होने वाली है। मैं आपको बता दूँ भारत में स्टील का प्रोडक्शन बहुत कम किया जाता है और हम स्टील के मामले में बहुत पीछे भी हैं, चाइना से तो बहुत ही पीछे है। मतलब चाइना हमारा तो कोई टक्कर है ही नहीं भाई, चाइना कहाँ और हम कहाँ, छोटी सी चींटी और हाथी का बात हो जाता है। हम केवल 100 मैट्रिक टन का लगभग जो है स्टील प्रोडक्शन करने में तकलीफ हो जाती है और चाइना लगभग थाउजेंड से भी ज़्यादा मैट्रिक टन का प्रोडक्शन कर देता है। मतलब सोचो अगर चाइना का अगर हम आधा भी कर देते हैं तो भारत में इकोनॉमी कितना ज़्यादा बढ़ जाएगी। और ऐसी ऐसी कंपनी जो है Tata group अक्वायर कर रहा है जहां पर इनकी कैपेसिटी 1.1 मिलियन से लगभग 3.5 मिलियन के आसपास होने वाला, तो ये भी एक बहुत अच्छी खबर है यहाँ पर। जैसे कि मैंने आपको बताया इंफ्रास्ट्रक्चर को जिस तरीके से पुश किया जा रहा है तो लगभग स्टील का भी कंजप्शन तो इंक्रीज होगा ना। सरकार ने देखो मैं आपको बता दूं कि सपोज मान लेते हैं सरकार ने ऑटो सेक्टर को किसी न किसी तरीके से बेनिफिट दिया, सपोज मान लेते हैं, तो क्या टायर बनाने वाली कंपनी को बेनिफिट नहीं होगा क्या? होगा, उनको भी होगा, है कि नहीं। जो जो लगभग मैं आपको बताऊंगा जो पेंट वाली कंपनी हो क्या उनको बेनिफिट नहीं होगा क्या? होगा, उनको भी होगा, सभी को होगा। जो रबर बनाने वाली कंपनी उनको भी बेनिफिट होगा। तो ये क्या होता है, ये लगभग एक दूसरे से रिलेटेड होता है, डायरेक्ट नहीं होता, इनडायरेक्ट होता है, लेकिन बेनिफिट तो मिलता ही मिलता है।
समझ रहे हो, बेनिफिट तो मिलता ही मिलता है। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ जितना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट किया गया है इस बार बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ही ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दिया गया है, समझ रहे हो। तो स्टील वाले कंपनियों को मुझे लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो आपको क्या लगता है कि टाटा स्टील जैसा स्टॉक्स बहुत बेस्ट रहेगा लंबे समय तक रखने के लिए या फिर नहीं? अभी 27% स्टॉक आपको डाउन में देखने को मिल रहा है। टाटा स्टील की एक और कंपनी है जिसका नाम है टाटा स्टील BSL करके। ये कंपनी बहुत ज़्यादा डिस्काउंट पे देखने को मिल रही है। ये कंपनी अगर आप देखोगे तो लगभग 90% के डिस्काउंट पे आपको देखने को मिल रही है। ये है इसका फेयर वैल्यू, आप देख सकते हो, ये है इसका Market वैल्यू जो कि काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट पे आपको देखने को मिला। और इस कंपनी ने भी काफ़ी अच्छा खासा ही रिटर्न दे रखा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे, एक मिनट एक मिनट में यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, टाटा स्टील BSL, इसने भी लगभग देखो लगभग सबसे ज़्यादा रिटर्न देने वाली कंपनी टाटा स्टील BSL, जो कि लगभग दो ढाई सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया पिछले केवल एक साल में। और इससे ज़्यादा रिटर्न किसी ने भी नहीं निकाल के दिया, किसी ने भी नहीं, ये सारे स्टील वाले कंपनी, लेकिन किसी ने भी इससे ज़्यादा रिटर्न निकाल के नहीं दिया, सोचो। और ये स्टॉक अभी भी लगभग 90% के डिस्काउंट में आपको देखने को मिल रहा है। तो मैं आपको बोलूँगा कि टाइम अभी भी आपके पास है, आप ध्यान से फोकस कर सकते हो। कंपनी का नाम आपके सामने दिख रहा है, करंट प्राइस भी आप जाके गूगल में देख सकते हैं। इस बार स्टील का डिमांड लगभग 25% तक बढ़ा है। देखो मैं आपको बता दूं, सरकार ने बोला है कि लगभग 120, 125 लगभग जो है मैट्रिक टन के आसपास जो स्टील का प्रोडक्शन करने के लिए, लेकिन सारी, सॉरी 120 नहीं, 150, 150 टन, समझ रहे हो, 150 मैट्रिक टन का प्रोडक्शन करने के लिए। लेकिन सभी कंपनी मिल के लगभग मैं आपको बोलूँ, बोला कि भाई हम तो 100 ही कर पाएंगे। सरकार ने पैसा दिया, बोला भाई अब तो हम, मैं हेल्प कर रहा हूँ, आप तो कुछ करो। तो सारी कंपनियों ने बोला भाई 125 तो कर देंगे हम करके। सोचो, सरकार ने हेल्प किया, लेकिन फिर भी हम 150 तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, समझ रहे हो। तो यहाँ पर काफ़ी बड़ा अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए, बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। तो स्टील सेक्टर में ध्यान जरूर दीजिएगा यहाँ पर, सही है। और ये एक ऐसा सेक्टर है जो लगभग लंबे समय तक चलने ही वाला है। बाकी आपकी मर्जी, आप देख सकते हो। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आप NSE, BSE, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। जो चार्जेस वगैरह रहेगा बहुत छोटा है। डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।